मणिपुर पर बोला SC, महिलाओं को निशाना बनाना पूरी तरह नामंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सेक्सुअल वायलेंस दूसरे समुदाय पर वर्चस्वी की कोशिश लोगों को ऐसी निंदनीय। मणिपुर में महिलाओं के खिलाफ यौन हमले पर नाराजगी जताते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि महिलाओं को यौन अपराधों और हिंसा का शिकार बनाना पूरी तरह से अस्वीकार्य है और यह गरिमा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और स्वायत्ता के संवैधानिक मूल्यों का गंभीर उल्लंघन है। पीठ ने कहा, भीड़ आमतौर पर कई कारणों से महिलाओं खिलाफ हिंसा का सहारा लेती है, जिसमें तथ्य भी शामिल है कि यदि वे एक बड़े समूह के सदस्य हैं तो वे अपने अपराधों के लिए सजा से बच सकते हैं। भीड़ वर्चस्व दिखाने के लिए यौन हिंसा का इस्तेमाल करती है। संघर्ष के दौरान महिलाओं के खिलाफ इस तरह की भयानक हिंसा एक अत्याचार के अलावा और कुछ नहीं है कि ये लोगों को ऐसी निंदनीय हिंसा करने से T 1हिसा करने से रोकना और जिन लोगों को हिंसा में निशाना बनाया जाता है उनकी रक्षा करना राज्य का परम कर्तव्य है। सुप्रीम कोर्ट से 160 से अधिक लोग मारे गए हैं और सैकड़ों लोग घायल हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि पुलिस के लिए आरोपी व्यक्ति की शीघ्र पहचान करना और उसे गिरफ्तार करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि जांच रोकना और जिन लोगों को हिंसा में निशाना बनाया जाता है उनकी रक्षा करना राज्य का परम और सबसे महत्वपूर्ण कर्तव्य है। पीठ के 7 अगस्त का यह आदेश गुरुवार रात अपलोड किया गया। अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने की मांग सख्ती के विषेध में पर्वतीय जिलों में आदिवासी एकजुटता मार्च के दौरान 3 मई को मणिपुर में जातीय हिंसा भड़कने के बाद बहुसंख्यक मैती समुदाय की है। पीठ ने कहा, जो उपाय बताए गए हैं उनके बारे में अदालत को लगता है कि वे सभी समुदायों के लिए किए जाएंगे और उन सभी लोगों के साथ न्याय किया पूरी करने के लिए उनकी जरूरत पड़ जाना चाहिए। हिंसा रोकने में रही नाकामी। चीफ कोर्ट ने तीन पूर्व जजों की एक committee justice D Y Chandrachud, justice J B बनाई है। इसमें जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने अपने आदेश में कहा कि गवाहों के बयानों समेत कई गंभीर आरोप हैं जो दर्शाती हैं कि कानून लागू करने वाली मशीनरी हिंसा को नियंत्रित करने में नाकाम रही है और कुछ स्थितियों में अपराधियों के साथ मिली हुई है। उचित जांच के अभाव में यह अदालत इन आरोपों पर कोई तथ्यात्मक निष्कर्ष नहीं निकालेगी, लेकिन कम से कम ऐसे आरोपों के लिए वस्तुनिष्ठ तथ्यान्वेषण की आवश्यकता है। पीठ ने कहा, जो लोग सार्वजनिक कर्तव्य के उल्लंघन के लिए जिम्मेदार हैं उन्हें जांच करेगी। कमेटी की पूर्व chief justice Geeta Mittal, Bombay high court की पूर्व जस्टिस शालिनी फंसलकर जोशी और दिल्ली हाई कोर्ट की पूर्व जस्टिस आशा मेनन शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कमेटी का काम सभी उपलब्ध स्रोतों से मणिपुर में 4 मई से महिलाओं के खिलाफ हुई हिंसा की प्रकृति की जांच करना होगा जाएगा जो सांप्रदायिक हिंसा में हताहत हुए हैं। हिंसा के पीड़ितों को उपचारात्मक उपाय प्राप्त होने चाहिए, चाहे और इससे फर्क नहीं पड़ता कि वे किस समुदाय के हैं। इसी तरह हिंसा के अपराधियों को हिंसा के स्रोत की परवाह किए बिना जवाबदेह ठहराया समान रूप से जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए, भले ही उनकी रैंक, स्थिति या पद कुछ भी हो।